चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, aman sir wifistudy, थोड़ा आपको इस वीडियो का पीडीएफ अवेलेबल हो सके, रेगुलर वीडियो देखिए और ये अपॉर्चुनिटी मिस मत करिएगा 30% डिस्काउंट का। अगर आप unacademy पे कोर्स एक्सेस कर रहे हैं तो लाइव अमन कोड यूज़ करके आप सबसे मैक्सिमम अमाउंट जो है सेव कर सकते हैं, क्योंकि आज मिल रहा है आपको 30% का डिस्काउंट। ये अपॉर्चुनिटी मिस मत करिएगा। चलिए आज का दिन का पहला सवाल, इंडिया ने हाल फिलहाल में कितने थाउजेंड टन फर्टिलाइज़र जो है हैंड ओवर किया है श्रीलंका को? डेफिनेटली आंसर है 21,000 टन जो है फर्टिलाइज़र जो है दिया गया है। आप सभी जानते हैं श्रीलंका इस समय क्राइसिस रिडन कंट्री है, बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस है और इंडिया हेल्प करता जा रहा है, जिसमें इंडिया अभी तक में 4 बिलियन यूएसडी तक का हेल्प कर चुका है श्रीलंका को, जिसमें इससे पहले भी जो है 44,000 टन जो है सप्लाई दिया गया था। अब इसका फ़ायदा क्या होगा कि फर्टिलाइज़र कंट्रीब्यूट करने से फूड सिक्योरिटी जो है सपोर्ट मिल पाएगा श्रीलंका को। और इंडिया का ये एक जेस्चर है जिसमें hashtag India mutual trust goodwill जो है इंडिया और श्रीलंका के बीच में बनी रहनी चाहिए। ठीक है, कोलंबो इस चीज़ को एक्सेप्ट भी करता है कि इंडिया जैसी कंट्री नहीं है जिसने मतलब सपोर्ट किया है आ, ऐसे क्राइसिस के समय में। Let's see the next question. दूसरा क्वेश्चन आप सभी के सामने, यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह जी के द्वारा हाल फिलहाल में ये कहा गया कि जो बायो इकोनॉमी है ये 70 बिलियन से 150 बिलियन यूएस डॉलर ग्रो करेगा कितने वर्ष में? तो आंसर इस क्वेश्चन का 2025 तक जो है ये ग्रो करेगा। आप सभी जानते हैं यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं science and technology, even earth science and PMO personnel. तो जितेंद्र सिंह जी के द्वारा ये कहा गया है कि बायो इकोनॉमी जो है हमारे कुछ ही वर्षों में जो है हमारे फ्यूचर का ग्रोथ जो है इंक्रीज़ करेगी। अभी एक स्टेक होल्डर मीट हुआ था जिसमें बायोटेक सेक्टर के जितने प्रसिद्ध व्यक्ति हैं, स्टार्टअप इकोसिस्टम के एग्जाम्पल डीपीटी, बीआईआरएससी, इन सभी का कलेक्टिव एम्बिशियस जो टारगेट है अगर ये अचीव करते हैं तो तब बायो इकोनॉमी जो है और ज़्यादा आगे हो पाएगी इंडिया की। अगर देखा जाए ये अभी रिपोर्ट रिलीज़ किए गया बायो इकोनॉमी रिपोर्ट 2022, इन्हीं के द्वारा ये रिपोर्ट को रिलीज़ किया गया। इन, इसमें ही इन्होंने कहा गया है कि ये 80 बिलियन यूएस डॉलर जो है हमारा 2021 का रहा, रिकॉर्ड 14.1% ग्रोथ है हमारा इसमें। ठीक है, जो पहले था 2020 में 70.2 बिलियन था, अब 80 है, तो ये एक अच्छा ग्रोथ जो है माना जा सकता है। और अगर हम ऐसे ही काम करते रहे तो ये 150 बिलियन डॉलर भी जाएगा। Let's see the next question, very important one. Asian Development Bank जो है इन्होंने कौन सी कंट्री के साथ टाई अप किया है 96.3 मिलियन डॉलर का लोन एग्रीमेंट? तो आंसर है इंडिया। देखिए इंडिया में स्पेसिफिकली हिमाचल प्रदेश स्टेट के लिए है और ये लोन एग्रीमेंट 96.3 मिलियन यूएस डॉलर का जो है water supply sanitation services increase करेगा हिमाचल प्रदेश में। और ये इस वजह से भी है, देखिए आप सभी जानते हैं भारत सरकार के द्वारा जो है एक पूरा मिशन स्टार्ट किया गया, Jal Jeevan mission, water life mission जो है, जिसमें पाइप वाटर जो है रूरल हाउस होल्ड को बीस चौबीस तक पूरा अश्योर तरीके से सेव वाटर, सस्टेनेबल वाटर जो है पहुंचाया जा सके। तो इसी को अचीव करने के लिए जो है ये लोन एग्रीमेंट साइन किया गया है। और एग्रीमेंट साइन किया है किसने? रजत कुमार मिश्रा जी, जो कि सीनियर ऑफिशियल हैं डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स के और जो एशियन डेवलपमेंट बैंक के कंट्री डायरेक्टर हैं, ठीक है, तैकू कोनिशी, इनके द्वारा ये साइन किया गया है। Let's see the next question. देखिए, वाइस प्रेसिडेंट हमारे देश के धनखड़ जी, इन्होंने हाल फिलहाल में एक फेलिसिटेशन सेरेमनी जो है ऑर्गेनाइज की थी इन्हीं के लिए ही SC supreme court bar association के द्वारा उसे ज्वाइन किया। और ये कहाँ पे हुई तो डेफिनेटली सुप्रीम कोर्ट से संबंधित, तो दिल्ली इस क्वेश्चन का आंसर है। और इसमें इन्होंने एक चीज़ स्पष्ट रूप से बताई है कि जस्ट जुडिशियल सिस्टम की इंडिपेंडेंस जो है ये गारंटी करेगी हमारी डेमोक्रेटिक वैल्यू कितनी स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि डिग्निटी ऑफ जजेस एंड जुडिशरी जो है बहुत ज़्यादा वैल्यूबल है, फंडामेंटल है कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का, तो इस पर फोकस करना चाहिए। अभी ये एक तरीके से पूरा मीटिंग जो हुआ उसमें union minister of law minister Kiren Rijiju भी थे, chief justice of India N V Ramana ji भी थे और solicitor general of India Tushar Mehta, उसके अलावा और भी बहुत सारे प्रसिद्ध व्यक्ति जो है इस सेरेमनी में उपस्थित थे। Let's see the next question. आप सभी जानते हैं इस समय पीटीआई चीफ इमरान खान पे बहुत सारे मुद्दे खड़े हो चुके हैं पाकिस्तान में, लेकिन हाल फिलहाल में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें एक ग्रांट किया है प्रोटेक्टिव बेल। ये प्री अरेस्ट बेल है जो कि 25 अगस्त तक के लिए दी गई है, ठीक है। अभी ये माना जा रहा था कि इनको कभी भी अरेस्ट किया जा सकता है, लेकिन इनके जो एडवोकेट हैं, ठीक है, एडवोकेट का नाम भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, बाबर अवान इनके एडवोकेट का नाम है। इन्होंने एक रिक्वेस्ट डाली थी, ठीक है, प्री अरेस्ट बेल की कि इनको कुछ एक पर्टिकुलर टाइम तक के लिए अरेस्ट ना किया जाए। तो हाई कोर्ट ने इसको मंजूर किया है और ये कहा है कि 25 अगस्त तक इनको कोई अरेस्ट नहीं कर सकता, लेकिन इनको 25 अगस्त को जो है कोर्ट में पेश होना पड़ेगा, ठीक है, फॉर द चार्जेस की। चार्जेस इन पे क्या लगा रखे हैं, एंटी टेररिज्म एक्ट के चार्जेस लगा रखे हैं कि इन्होंने एक एडिशनल सेशन जज जो है उनको थ्रेट किया है, कुछ सीनियर पुलिस ऑफिसर्स को जो है थ्रेट किया है, ठीक है। Let's see the next question. कौन सी कंट्री ने डिसाइड किया है कि ये रीशेड्यूल करने वाले हैं ऑफिस टाइमिंग सो that की इलेक्ट्रिसिटी को सेव कर सके देश में? तो आंसर है बांग्लादेश। ये यूनिकनेस है कि नए नए प्रोसेस लाए जाने जिससे इलेक्ट्रिसिटी को सेव किया जा सके, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी को सेव करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उससे जो है फॉरेन एक्सचेंज रिवेन्यू जो है वो भी सेव होता है, है ना। तो बांग्लादेश सरकार के द्वारा ये कहा गया है कि अब जो कैबिनेट सेक्रेटरीज की मीटिंग हुई थी उसमें ये कहा गया कि ऑफिस जो है हम फंक्शनल होंगे आठ एम से लेके थ्री पी एम तक, ठीक है, वेडनेसडे चौबीस तारीख यानी कि सही। और जो स्कूल है वो पाँच दिन चलेंगे वीक में, और उसके अलावा कुछ बैंक्स हैं, डेफिनेटली बैंक्स का तो टाइमिंग रहेगा, सेम ही टाइमिंग रहेगा, ठीक है। और जो मार्केट शॉप्स हैं वो एट पी एम पर रात तक जो है बंद कर दी जाएंगे। तो ये एक तरीके से स्टेप लिया गया सो that कि इलेक्ट्रिसिटी सेव हो, इलेक्ट्रिसिटी सेव होगा तो फॉरेन एक्सचेंज जो है सेव रहेगा।
देखिए बहुत सारे देश क्राइसिस में जा रहे हैं, उसके लिए कुछ ना कुछ तो स्टेप कर ही रहे हैं। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला जी ने हाल फिलहाल में कौन सी लोकेशन पे एक स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया देश के टाइप का? तो आंसर है इस क्वेश्चन का नीदरलैंड। तो देखिए आप सभी जानते हैं अभी इस एक पूरा पार्लियामेंट्री डेलीगेशन जिसके लीडर जो है लोकसभा ओम बिरला जी हैं, सिक्सटी फिफ्थ कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री कॉन्फ्रेंस के लिए गए हैं, जो कि कनाडा में हैलिफैक्स में होने वाली है। उसके अलावा ये नीदरलैंड में इन्होंने अपना विजिट का पहला स्टेप रखा है, जिसमें इन्होंने पहले तो बिरला जी के द्वारा सुरीनामीज जो इंडियन कम्युनिटी है उनको जो है एड्रेस किया गया। उसके अलावा एक सेवा धाम हिंदू सेंटर है द ह्यूज नीदरलैंड में, वहाँ पर भी इन्होंने प्रेयर ऑफर करी। उसके अलावा गणेश आइडल है टेम्पल है वहीं पे, वहाँ वो भी गिफ्ट किया गया। तो ये कुछ चीज़ें जो है की गई हैं। उसके अलावा कुछ एड्रेस इनके द्वारा किया गया पॉलिटिकल टर्म्स में डेमोक्रेसी को लेके and all. Let's see the next question. ये एक बहुत बड़ा अपडेट, एक इस्लामिक स्टेट टेररिस्ट जो है, जो कि एक सुसाइड अटैक प्लॉट कर रहा था इंडिया के किसी एक लीडर के लिए, तो उसे अरेस्ट किया गया है कौन सी कंट्री की एजेंसी के द्वारा? तो रशिया एजेंसी जो है, एफएसबी स्पाई एजेंसी जो है, इन्होंने हाल फिलहाल में एक टेररिस्ट को जो है अरेस्ट किया है। इस्लामिक स्टेट टेररिस्ट है ये, एक सेल्फ रेडिकलाइज टेररिस्ट है, जिसका ये कहना है कि ये इंडिया से रिवेंज लेना चाहता था over the remark on prophet, जो कि आप सभी जानते हैं बीजेपी की जो एक रूलिंग स्पोक्स पर्सन है, ठीक है, उनके द्वारा कहा गया था। हालांकि उनको सस्पेंड किया गया, लेकिन बहुत बड़ा मुद्दा बना। उसके बाद से जो है मे बी ये टेररिस्ट अटैक हो सकता था, लेकिन रशिया ने इसको अभी जो है रोक रोकने की कोशिश करी और इसे अरेस्ट भी किया गया है और इंटरोगेशन चल रहा है। Let's see the next question. कौन सी कंट्री ने एक्यूज़ किया है यूक्रेन को कि इन्होंने यूक्रेन ने दारिया दुगनिया जो है इनको मारा है, अटैक किया और ख़त्म भी कर दिया? रशिया इस क्वेश्चन का आंसर डेफिनेटली रशिया ने ही इस चीज़ को क्लेम किया होगा। पहले इनके बारे में जानते हैं कि हु इज़ दारिया दुगनिया। ये एक जो है इन्फ्लुएंस रशियन अल्ट्रा नेशनलिस्ट हैं, उनकी डॉटर हैं और ये खुद बाय प्रोफेशन जो थे टीवी चैनल से संबंधित थे। 29 की एज में इन पे अटैक हुआ अभी, ठीक है, इनका गाड़ी में एक बॉम्ब रखा गया, ब्लास्ट हुआ, उसकी वजह से इनकी मृत्यु हुई है। तो ये रशिया ने कंडेम किया है कि भाई यूक्रेन के द्वारा ये अटैक किया गया और यूक्रेन ने स्ट्रेट फॉरवर्ड ये कहा है कि हमारा किसी भी तरीके का इन्वॉल्वमेंट नहीं है इस अटैक में। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन सी कंट्री और ईरान के बीच में जो है सस्टेनेबल कोलैबोरेशन जो चाबहार पोर्ट है उसके ऊपर डिस्कशन हुआ, तो इंडिया का ही हो रहा है ऑब्वियसली। इंडिया और ईरान जो है दोनों ने मिलके ही चाबहार पोर्ट को बनाया है। तो अभी हमारे जो water shipping and waterway minister Sarbananda Sonowal हैं, उनका विजिट रहा, तो उन्होंने वाइस प्रेसिडेंट ईरान के जो है मोहम्मद मोखबर उनके साथ तेहरान में मीटिंग करी और डिस्कस किया कि चाबहार पोर्ट कैसे एक रीजनल ग्रोथ के लिए हेल्पफुल हो सकता है। ठीक है, दोनों लीडर्स के बीच में इंडो ईरान बायलैटरल रिलेशन के ऊपर भी डिस्कशन हुआ। पोटेंशियल है कि चाबहार पोर्ट से हम जो है इकोनॉमिकल ट्रेड जो है सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया तक लेके जा सकते हैं और ये सच बात है। क्विक पॉइंट देखिएगा, हाल फिलहाल में हयात होटल में जो जो कि मोगादिशु लोकेशन पे है, यहाँ पर अटैक हुआ और इंडिया ने इसका कंडेम किया। मोगादिशु कौन से देश की कैपिटल है? तो सोमालिया की कैपिटल है। कौन सी कंट्री ने ऑर्डर किया है कि ये फैक्ट्रीज शट डाउन कर रहे हैं ड्यू टू हीट वेव्स? तो हीट वेव्स बढ़ती जा रही हैं चाइना में, तो इस वजह से। उसके अलावा कुछ factories for a time being, ठीक है। उसके अलावा चार हज़ार करोड़ का जो लोन है एशियन डेवलपमेंट बैंक से मेडिकल कॉलेजेस के लिए बारह डिस्ट्रिक्ट में किसने लिया है? तो महाराष्ट्र ने लिया है। कल एक सवाल पूछा गया जीएसटी कौन सी देश में सबसे पहले इंप्लीमेंट किया गया? आंसर फ्रांस है। और आज का सवाल, सुंदरी जो ट्री स्पीसीज ट्री हैं ये कहाँ पे देखने को मिलते हैं? तो आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, Aman sir wifi study report and win का ऑप्शन है, सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी, डोंट मिस इट। अगर आपने इसे आज मिस किया तो you will not get it again, तो ये अभी इस मंथ में नहीं मिल पाएगा, फिर बाद में लाइव अमन कोड से आप थर्टी परसेंट जैसे डिस्काउंट, बड़ा ह्यूज डिस्काउंट यूज़ कर सकते हैं। और ये ऐसा नहीं कि डिस्काउंट में कोई कमी होगी, इसमें डिस्काउंट के साथ अनलिमिटेड रहेगा सब कुछ। अगर आप कोर्स ले रहे हैं तो इन सभी कोर्सेज को आप यूटिलाइज कर सकते हैं और इतना बड़ा डिस्काउंट जो है लाइव अमन कोड पे आज ले सकते हैं। एटलीस्ट आप इसे यूज़ करके, ठीक है, आज एक्सेस करें, कोड लगाएंगे तभी प्रोसीड टू पे से पहले आपके डिस्काउंट आपको दिखाई देंगे और आपको फीस कम मिलेगी। बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.